हलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का यूटूब के सुपर इंडिया चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी प्राप्त होगी तो सभी दोस्तों से निवेदर है कि क्रिपिया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस्ट करें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं सब्सक्राइब के बारे में। ज़िए आप सपने में लंबे और चमकदार बालों को देख रहे हैं कि आपके बाल बहुत अच्छे हैं और सुन्दर हैं तो इसका आर्थ होता है कि ये समय आपके परिश्रम करने का है ये आपके अच्छे दिनों और भाग अच्छे होने का संकित है कि ये आपका समय बहुत अच्छा है इसमें आप परि तो ये सपना बताता है कि आप भविश में कुछ दिन इसे आने वाले हैं जब आपको रुकना है ठैरना है और अच्छे दिनों के आने की प्रतिछा करनी है जब आपके अच्छे दिन शुरू हो जाए तब आप कुणा कारे पूर करें कुछ समय आपके ठैरने का होता है और य तो इसका आर्थ होता है कि आप जो कारी कर रहे हैं उस कारी को आप चेंज करतें क्योंकि उसकारी में आपको याफ नहीं प्राप्त होगा वलकि आपका समय बेर्थ में जाएगा और आपकी उन्नती नहीं होगी तो यह सुपना बताता है कि आपके दी बाल दूसरे रंगे हैं, खराब वस्ता में या मटमेले या कोई सी धुंदले या लाल या फीले कलर के दिखाई देते हैं, तो आप अपने जीवन में जो भी कारी वरतमान में कर रहे हैं, उसको चेंज करें, आप अपने दिन चर्या मे बदलाव करें और यदि आप अपने सिर के बाल पके हुए सफेद कलर के देख रहे हैं तो यह सपना बहुत अच्छा होता है यह आपके भागी में बहुत अधिक प्रगती उन्नती लिखा होता है क्यों बहुत जल्द आप उन्नती करेंगी पदपतिष्ठा लाप होता है और आपको अधिक मात्रा मेधन और स्रमान प्राक्त होता है और यदि आप सपने मियत देख रहे हैं कि आप बालों रहित हैं आप घंजे हो चुके हैं बाल गिर चुके हैं आपके बाल खराब हो चुके हैं तो यह सपना आपको आवसी ठहरने का इंतिजार करें अच्छे दिन आने पर ही आप अपने कारें को पूरा करें तो मैंने जो आपको जानकारी दी कैसी लगी है और यदि एक प्रस्न और बचा है क्योंकि यदि आप बाल कटवा रहें नाई से तो समझ जाएगे कि बहुत अच्छा समय है आप परिस्दम करें महिनत करें ये समय आपके लिए बह बहुत सोब है और अपने बालों को कंगी करना भी बहुत अच्छा होता है ये आपको लाभाव से कराता है तो मैंने जो आपको जानकारी दी कैसी लगी यदि कोई प्रस्न छूट गया हो तो आप कमेंट बाक्स में कमेंट करें हम आपके पस्ट का उतरावस देंगे मिलते ह अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद दोस्तों